नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, brics summit 2023 जो कि साउथ अफ्रीका के जोहानिसबर्ग में होने वाला है आने वाले दो तीन दिनों में, इस पर पूरी दुनिया की नज़र है। क्या है कारण कि पूरी दुनिया brics के इस समिट को देख रही है, जो कि नेशंस हेड या स्टेट हेड का समिट होने वाला है? कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों पर यहाँ पर डिस्कशन तो होने ही वाला है। वहीं दूसरी तरफ एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो सामने आई है वो ये आई है कि जहाँ brics के एक्सपेंशन की बात चल रही थी और 40 से ज़्यादा राष्ट्रों ने एक्सपेंशन के लिए अपना इंटरेस्ट शो किया था, फ्रांस भी उन देशों में से है जिसने इंटरेस्ट जताया था कि वो समिट को अटेंड करना चाहते हैं, जिस पर रशिया ने अपना एक तरह से कह सकते हैं विरोध दर्ज किया, ये कहते हुए कि फ्रांस ने यूक्रेन का समर्थन किया है, जिसकी वजह से फ्रांस को इनवाइट ही नहीं किया गया इस समिट के लिए। इसमें और क्या-क्या महत्वपूर्ण बिंदु हैं जिन पर डिस्कशन होगा, चर्चाएं होंगी, इन सब चीज़ों के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। सो, शुरुआत करते हैं विद द न्यूज़ हेडलाइन दोस्तों। अ, जो brics ग्रुप है ये विश्व की जो सबसे बड़ी इमर्जिंग economies हैं, जिसमें ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका हैं, इन पांच देशों से मिलकर बना एक ग्रुप है जिसकी मीटिंग, जिसकी पंद्रहवीं head of the state and government summit होने वाली है जोहानिसबर्ग में अगस्त 22 से 24 के बीच में। यहाँ पर कौन-कौन प्रेजेंट होने वाले हैं? यहाँ पर होंगे South African president, Chinese president, Brazilian president and Indian prime minister narendra modi। ये सब एक्सपेक्टेड हैं कि अटेंड करेंगे इस मीटिंग को, except for Vladimir Putin. Russian president Putin इसको अटेंड नहीं करेंगे in person for the simple reason क्योंकि उनके अगेंस्ट एक अरेस्ट वारंट है जो कि इशू किया गया है इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के द्वारा, अ, उन पर वॉर क्राइम्स के आरोप लगे हुए हैं, ठीक है, यूक्रेन में। लेकिन पुतिन इसको पा-, इसमें पार्टिसिपेट करेंगे virtually and will be represented in Johannesburg by his foreign minister Sergei Lavrov, ठीक है ना। ये समिट इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, इस पर सारी दुनिया की नज़र क्यों है, ये जानना ज़रूरी है। देखिए, brics summit 2023 जो हो रहा है वो ऐसे समय पर हो रहा है हिस्ट्री में जहां पर वर्ल्ड जो है वो यूनिलेटरल से मल्टीलेटरल वर्ल्ड की तरफ बदल रहा है। यूनिलेटरल वर्ल्ड वो हुआ जहां पर सभी देश जो हैं अपने अपने बारे में, अपने अपने हितों के बारे में ज़्यादा सोचते हैं। वहीं जब मल्टीलेटरलिज्म की बात करते हैं तो यहाँ पे cooperation देखने को मिलता है अलग-अलग देशों के बीच में, अलग-अलग राष्ट्रों के बीच में। तो हम अब इस समय विश्व को उस स्टेज पर देख रहे हैं जहां पर मल्टीलेटरलिज्म की तरफ हम बढ़ रहे हैं। ना वेस्ट डोमिनेशन जो है, जो ग्लोबल रूल्स थे, अ, वो अब दिख रहे हैं घटते हुए after the COVID nineteen shock and Ukraine Russia war also. तो यहाँ पर कहीं ना कहीं वेस्ट की जो डोमिनेशन है वो भी घटती हुई नजर आ रही है। तो ऐसे स्टेट में इस तरह का जो समिट है, जो इमर्जिंग economies का समिट है, वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। ना रशिया और चाइना ने ऑलरेडी एक फुल फ्लेजेड वॉर लॉन्च कर दिया है अगेंस्ट दी डॉलर्स हेजिमनी। देखिए, सबको चाहिए क्या? सबको चाहिए अपना डोमिनेशन, अपना, अपने आप को सबसे ऊपर दिखाना है। चाइना को जहां सुपीरियॉरिटी में आना है, चाइना को सुपीरियर दिखाना है अपने आप को, वहीं रशिया के अपने रीजंस हैं for the, for the war against dollar, because Russia Ukraine war के समय डॉलर की जो डोमिनेशन है उसकी वजह से कह सकते हैं कि रशिया को अलग थलग किया गया है, उसको बढ़ावा भी दिया गया। तो कहीं ना कहीं दोनों राष्ट्र, रशिया और चाइना, चाहते हैं कि there should be a change in the world economy और डी डॉलराइजेशन हो जाए, ठीक है, जिसके लिए बहुत सारे स्टेप्स भी लिए जा रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि शायद इसके बारे में डिस्कशंस होगा, लेकिन मैं आपको आगे बताऊंगी कि जो सोर्सेज हैं उनके अनुसार फिलहाल BRICS इकोनॉमी को लेकर या BRICS करेंसी को लेकर डी डॉलराइजेशन पर बातचीत ज़रूर होगी। भारत का क्या स्टैंड है वो भी हम देखेंगे, लेकिन BRICS इकोनॉमी बनाने की बात फिलहाल शायद डिस्कस नहीं की जाएगी। यहाँ पर जो रशिया यूक्रेन वॉर जो चल रहा है वो कहीं ना कहीं उसका प्रभाव ज़रूर होने वाला है इस समिट की प्रोसीडिंग्स पर, ये देखने को मिलेगा। इसके बारे में डिटेल में बात करते हैं, but before moving forward Unacademy results आपको दिखा देती हूँ। दोस्तों आप भी इनमें से एक हो सकते हैं हमारा उड़ान बैच का हिस्सा बनकर। ये आखिरी मौका है आपके लिए to learn from the top educators. हमारी Pathfinder टीम के साथ अगर आप पढ़ना चाहते हैं, this is your last chance. Batches first September से शुरू हो रहे हैं, इकतीस अगस्त आखिरी तारीख है to enrol for the Udaan batch. आखिरी बैच होगा ये हमारी सीरीज़ का। NDLIVE10 आपको कोड यूज़ करना है और एनरोल कर लेना है इसमें, ताकि आप अपनी तैयारी को बिल्कुल सही डायरेक्शन में कर सकें हमारी पूरी टीम के साथ। हिंदी मीडियम बैच के साथ भी आप जुड़ सकते हैं। अगेन इकतीस तारीख जो है लास्ट डेट है। कोड आपको यूज़ करना है NDLIVE10। बिल्कुल मत चूकिए इस बैच को, बैच से जुड़ने से के से। Now pathfinder पास की मैं बात करूं तो जहां एक तरफ हम अफोर्डेबिलिटी की बात करते हैं, वहां पर हमने आपकी तैयारी को सही डायरेक्शन और सही समय टाइम फ्रेम में आपकी तैयारी पूरी हो उसको ध्यान में रखते हुए आपके लिए कोर्सेज एक पास इंट्रोड्यूस किया है, जिसमें आप अनलॉक कर सकते हैं हमारे Pathfinder के सभी कोर्सेज को अगले दो साल के लिए, फॉर टू इयर्स। दो साल की आपकी एक तरह से कह सकते हैं तैयारी सही डायरेक्शन में होगी, पढ़ाई भी होगी, रिविजन भी होगा, टेस्ट भी होगा, सब कुछ होगा। ये Pathfinder पास आप ले सकते हैं मात्र बीस हज़ार रुपये में। कोड आपको यूज़ करना है NDLIVE10। Limited period के लिए ऑफर है ये, तो अभी जाकर इसमें एनरोल कर लीजिए, बिल्कुल वेट मत कीजिए कि बाद में कर लेंगे, बिल्कुल नहीं, कभी भी ख़त्म हो सकता है ऑफर जो है ये। तीस हज़ार क्लासेस का एक्सेस आपको मिलेगा, साठ हज़ार ज़्यादा घंटे का कंटेंट आपको मिल रहा है लाइव और रिकॉर्डेड, पच्चीस हज़ार practice questions, current affairs, case studies, C SAT के क्वेश्चंस, मतलब जो कुछ भी आपको चाहिए आपकी तैयारी में वो आपको यहाँ पर मिलने वाला है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, which is nine five nine five double zero double eight double zero, और अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। कोड आपको यूज़ करना है NDLIVE10। बिल्कुल डिले मत कीजिए to enrol for this pass guys. चलिए, जहां हमने बात की कि रशिया और चाइना बिल्कुल पूरी तरह से एक तरह से वॉर छेड़ दिया है डी डॉलराइजेशन के लिए, तो ये बेसिकली क्या है? ये एक प्रोसेस है जहां पे जो यूएस डॉलर है उस पर जो रिलायंस है फॉर ट्रेड एटसेट्रा उसको घटाया जा सके। ना क्योंकि हम जानते हैं BRICS का अपना एक बैंक है which is the new development bank, और कंटिजेंट रिजर्व अरेंजमेंट भी है, तो कहीं ना कहीं इन दोनों की वजह से ऑलरेडी जो BRICS का रिलायंस है यूएस डॉलर की या यूएस फाइनेंसिंग पर वो घटा ही है, कहीं ना कहीं उन्होंने एक रोल प्ले किया ही है। कुछ एक्सपर्ट्स का तो यहाँ तक भी मानना है कि जो एडी, एनडीबी है, sorry national develop new development bank जो है एनडीबी, ये एक तरह से BRICS का ऑल्टरनेटिव है टू द वर्ल्ड बैंक. तो वर्ल्ड बैंक पे डिपेंडेंसी नहीं है, डॉलर पे डिपेंडेंसी नहीं है, कहीं ना कहीं रिलायंस कम हो गया है, रिड्यूस हो गया है यूएस डॉलर पे, ठीक है, ये है। अब यहाँ पर एक चीज़ जो समझने वाली ये है कि भारत की इसमें पोजीशन क्या है। देखिए, अगर BRICS करेंसी बनती है या BRICS करेंसी को इंट्रोड्यूस किया जाता है फॉर डी डॉलराइजेशन, तो यहाँ पर भारत कहीं ना कहीं न्यूट्रल देखने को मिलेगा। भारत न्यूट्रल है। BRICS में हम इकलौती ऐसी कंट्री हैं फिलहाल जिस जो जीडीपी के टर्म्स में बहुत अच्छा कर रही है और इन्फ्लेशन भी लोएस्ट है, थोड़ा बढ़ा है लेकिन कंपेयर अगर किया जाए तो we are still at the lowest inflation and हमारा जीडीपी भी बहुत अच्छा कर रहा है। इसके अलावा हमें BRICS की आवश्यकता सिर्फ इकोनॉमिक बेनिफिट के लिए नहीं है, इकोनॉमी के लिए नहीं है जैसे रशिया और चाइना को है। हमारा काम बिना BRICS करेंसी के भी चल जाएगा आराम से। और दूसरा रीज़न ये हो सकता है कि इंडिया कहीं ना कहीं एक बैलेंस, अ, you know करने की कोशिश कर रहा है between Russia and the West. तो दोनों के साथ ही, दोनों के साथ संबंधों में एक बैलेंस लाने के लिए भी शायद भारत खुलकर, अ, BRICS करेंसी के बारे में बात नहीं कर रहा और उसकी डिपेंडेंस नहीं भी है BRICS करेंसी पे, ये भी एक, अ, सही क्लैरिटी है ही। अब यहाँ पर जो करंट गवर्नमेंट है, मैं 2014 में जब narendra modi सरकार आई तो कहीं ना कहीं हमारी जो फॉरेन पॉलिसी थी वो काफ़ी डायनेमिक रही और उसमें बहुत क्लियर था कि हम प्रायोरिटाइज करेंगे अपने इंटरेस्ट्स को ओवर एनीथिंग एल्स। हमारे इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, वो सबसे ऊपर रहेंगे। इसी पॉलिसी को लेकर हम चल भी रहे हैं, चाहे वो यूएन में एब्सेंट होना हो फ्रॉम द वोटिंग या बैलेंस करना हो रशिया और वेस्ट के बीच में। We are basically prioritising our national interest over anything and everything else, ठीक है, जिसकी वजह से हमने एक तरह से जो रिलायंस हमारा रशियन आर्म्स पर उसको रिड्यूस किया है। मेक इन इंडिया से आप देख सकते हैं सेल्फ सफिशिएंसी की तरफ हम बढ़ रहे हैं। इसी तरह से, अ, हम किसी भी प्रेशर में नहीं आएँगे, चाहे वो वेस्ट हो चाहे वो रशिया हो। तो हमारा स्टैंड बिल्कुल क्लियर है इस संबंध में it comes to the currency, जो कि हम BRICS करेंसी की बात जो छेड़ी जा रही है बार बार, ठीक है। नाउ इसके अलावा क्या-क्या डिस्कस होने वाला है, what are the plans. BRICS expansion को लेकर यहाँ पर डिस्कशन देखने को मिलेगा इस समिट में, BRICS बैंक को लेकर डिस्कशन मिलेगा, इकोनॉमिक cooperation और फ्रेंड्स ऑफ BRICS को लेकर भी यहाँ पर डिस्कशन होगा। एक एक करके समझते हैं। BRICS एक्सपेंशन की बात करें तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि जो लीडर्स हैं, पाँचों लीडर्स कहीं ना कहीं डिवाइडेड हैं, uh, about the expansion of the bloc by adding new members, जिसमें कुछ एडमिशन क्राइटेरियाज को इंक्लूड किया गया है। अब 40 से ज़्यादा देश, जिसमें कि Saudi Arabia, Iran, UAE, Argentina, Indonesia, Egypt, Ethiopia, ये सारे देश हैं जिन्होंने एक्सप्रेस किया है अपना interest in joining BRICS according to South Africa. South Africa से बताया गया कि ये सब जुड़ना चाहते हैं BRICS से। जहां चाइना चाहता है कि एक्सपेंशन हो, एक्सपेंशन होगा तो क्या होगा, जो ये वाला जो एक ब्लॉक है, जो BRICS है, ये कहीं ना कहीं, अ, चाइना को भी स्ट्रेंथन करेगा अगेंस्ट यूएस, जो डोमिनेशन प्रूव करनी है अपनी, उसमें तो चाइना डेफिनेटली चाहता है कि उससे फ़ायदा मिलेगा ट्रेड और जियोपॉलिटिक्स में, चाइना को अगर एक्सपेंशन होता है तो, और इसलिए सपोर्ट करता है brics का एक्सपेंशन। वहीं ब्राज़ील जो है थोड़ा स्पेक्टिकल है कि आ, करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। दूसरी तरफ अगर रशिया की हम बात करें तो रशिया चाहता है कि वो ओवर कर, कम करे अपने डिप्लोमेटिक आइसोलेशन को, जो रशिया और यूक्रेन वॉर के समय की वजह से हुआ है, जिससे कि नए मेंबर्स को इंट्रोड्यूस किया जाए। इसी तरह से साउथ अफ्रीका भी चाहता है, लेकिन इस संबंध में भी भारत अभी अनडिसाइडेड है। भारत ने अपना स्टैंड अभी यहाँ पर क्लियर नहीं किया है। इसके बाद बात करते हैं brics बैंक की। तो डॉलर ने एक कहीं ना कहीं एक एडवांटेज ज़रूर गेन की थी against the emerging emerging market currencies जब से रशिया ने इन्वेड किया था यूक्रेन पर, और जो फेडरल रिजर्व्स हैं वो बढ़ने लगे थे। ठीक है, इंटरेस्ट इंटरेस्ट रेट्स बढ़ा दिए थे ताकि इन्फ्लेशन को फाइट किया जा सके इन अर्ली 2022, जिससे डॉलर डेट जो था उसको और कॉस्टली कर दिया गया था उन कंट्रीज को टू सर्विस। ठीक है, वहीं एनडीबी जो नेशनल डेवलपमेंट बैंक है, जिसको 2015 में स्टैब्लिश किया गया था, ये अभी भी एक तरह से एक देख रहा है कि कैसे हम जो ऑल्टरनेटिव करेंसीज हैं उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। दो brics इस वाले समिट में 2023 के समिट में there be no talks about common BRICS currency, जिसके बारे में पहले एप्रीहेंशंस थे कि हो सकता है इसके बाद डिस्कशन हो डी डॉलराइजेशन जैसी पॉलिसीज को ध्यान में रखते हुए, लेकिन इस बार ऐसा कर, ऐसी बातें नहीं होंगी, ये यहाँ से क्लैरिफिकेशन हुआ है। इसके अलावा एनडीबी जो है वो भी एक्सपैंड हो रहा है, एनडीबी में एक्सपेंशन हुआ है, बहुत सारे नए मेंबर्स इसमें जुड़ गए हैं। आ, तो ये की प्लेटफॉर्म हो सकता है to attract more member countries. Bangladesh, UAE, Egypt already bank को ज्वाइन कर चुके हैं सिंस 2021, और इसके अलावा भी बहुत सारे राष्ट्र जैसे यूराग्वे या फिर ये प्रोसेस में है joining, Algeria, Honduras, Zimbabwe, Saudi Arabia ने भी अपना इंटरेस्ट एक्सप्रेस किया है टू ज्वाइन एनडीबी। ठीक है, इसके बाद अगला मुद्दा जो डिस्कस होगा वो होगा economic cooperation को लेकर। तो कहीं ना कहीं जो लीडर्स है वो आपस में बातचीत करेंगे इस संबंध में कि कैसे इंप्रूव किया जा सके इकोनॉमिक टाइज को बिटवीन जो भी डाइवर्स economies हैं इन पांचों राष्ट्रों की, जो बाकी कंट्रीज जुड़ना चाह रही हैं। तो ऐसा उम्मीद की जा रही है कि एक सीरीज ऑफ डिस्कशन यहाँ पर होगा with respect to trade and investment opportunities अलग अलग सेक्टर्स में, अलग अलग कंट्रीज में, जिसमें सेक्टर्स की अगर हम बात करें तो it can be energy cooperation, infrastructure development, digital economy और job market. ये मेजर पॉइंट ऑफ डिस्कशन हो सकते हैं in economic cooperation by these country heads. इसके बाद एक और बहुत महत्वपूर्ण डिस्कशन जो होगा वो होगा फ्रेंड्स ऑफ brics. किन किन देशों को, क्योंकि बहुत सारे देशों ने इंटरेस्ट शो किया है to come and join BRICS, किनको एक्सेप्ट किया जाएगा, किसको मना कर दिया गया है, ये भी देखने वाली बात है। तो जो आखिरी दिन होगा समिट का, उसमें एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि बातचीत होगी लीडर्स के बाकी दूसरी कंट्रीज के साथ, तो आपस में इनकी बातचीत होगी। यहाँ पर इन्विटेशन जो है टू अटेंड द समिट ये एक्सटेंड किया गया था 67 लीडर्स को across Africa, Latin America, Asia and Caribbean.
साउथ अफ्रीका, मतलब इन सारे जगहों पर, ठीक है, एक्सटेंड किया गया है सबको। अब यहाँ पर जहाँ 67 राष्ट्रों के लीडर्स को इनवाइट किया गया है समिट को अटेंड करने के लिए, फ्रांस ने सामने से आकर अपना इंटरेस्ट शो किया था कि भाई हम ज्वाइन करना चाहते हैं समिट को, लेकिन रशिया ने उसको अपोज किया, जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में बताया, क्योंकि फ्रेंच ने सीधा सीधा या फ्रांस का सीधा समर्थन यूक्रेन को गया था अगेंस्ट रशियाज इन्वेजन, तो जिसकी वजह से जो फ्रांस फ्रांस के जो फ्रेंच प्रेसिडेंट हैं इमैनुअल मैक्रोन, उनको यहाँ पर इनवाइट नहीं किया गया है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके अलावा पर्टिकुलर अटेंशन यहाँ पर पे की जाएगी to the relationship between BRICS and African countries. तो BRICS और अफ्रीकन कंट्रीज के बीच में जो रिलेशन है उस पर बहुत ध्यान दिया जाने की उम्मीद है। एक तो देखिए साउथ अफ्रीका में हो रहा है उसकी वजह से भी हो सकता है, बाकी trade cooperation की वजह से भी ऐसा हो रहा है। तो यहाँ पर बेसिकली इस समिट की जो थीम आप देख सकते हैं BRICS एंड अफ्रीका रखी गई है। इसके पीछे इंटेंट ये है कि जो BRICS पार्टनर्स हैं वो बहुत ईगर हैं एक्सप्लोर करने के लिए जो भी अपॉर्चुनिटीज़ हैं और बेनिफिट जो उनको मिलने वाले हैं from the African continental free trade area. तो इस वजह से यहाँ पर BRICS और अफ्रीकन कंट्रीज के बीच में जो रिलेशनशिप है इस पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाने वाला है। तो these are the most important point जो हो सकता है डिस्कस भी किए जाएंगे, जिन पर चर्चा भी की जाएगी BRICS summit में जो होने वाला है, जिसमें भारत डेफिनेटली एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है, क्योंकि भारत ने कुछ चीज़ों पे अपना स्टैंड बिल्कुल क्लियर किया हुआ है। आई होप आपको ये क्लियरली समझ में आया दोस्तों। सो ऑप्शनल कार्निवाल से आप जुड़ सकते हैं, जहाँ पर ये ऑप्शनल सब्जेक्ट्स आपको पढ़ाए जा रहे हैं। NDLIVE10 आपको कोड यूज़ करना है। बैचेस हमारे ऑलरेडी 15 अगस्त से शुरू हो चुके हैं हिस्ट्री और PSIR के, 1 अगस्त से ज्योग्राफी का और 1 सितंबर से एंथ्रोपोलॉजी शुरू होने वाला है। कॉम्बो Subscription भी आप ले सकते हैं, जहाँ पर आप जीएस और ऑप्शनल दोनों की तैयारी कर सकते हैं with my code NDLIVE10। Live classes मिलेंगी, अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा आपको सभी ऑप्शनल और रिकॉर्डेड क्लासेस का, फुल सिलेबस कवरेज होगा और आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी आपकी कराई जाएगी। Go enroll now for this. ये हमारी पूरी टीम है Pathfinder की दोस्तों, जो आपको आपकी तैयारी में आपको सपोर्ट करेगी, कह सकते हैं आपकी तैयारी को, आपकी गोल को, आपकी जो एक्सपेक्टेशंस हैं, आपकी जो you know आप जो चाहते हैं सिविल सर्वेंट बनना, उस उड़ान को सही, उस उड़ान को सही दिशा देगी और सही उड़ान भी प्रोवाइड करेगी। पर्सपेक्टिव से आप जुड़ सकते हैं to clear all your UPSC doubts. हमारे जो भी पीडीएफ्स हैं वो आपको अवेलेबल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में, कमेंट्स में, उसका जो लिंक है, साथ में आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया एक फॉर्म है, उसको फिल करके हमें रीच आउट कर सकते हैं अपने डाउट्स एंड क्वेरीज के लिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपको उस क्यूआर कोड को स्कैन करना है, so that you get all the information about the batches, timing, schedules etcetera, जो भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए आपके फिंगर टिप्स पर मिल जाए। तो कोड मेरा है NDLIVE10 दोस्तों, इसको आप एनरोल करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। That's it from my side. I hope you like the session. Don't forget to like, share and subscribe to the channel and also hit the bell icon so that you get notifications about the latest updates.